मैं हूं आपके साथ Kapil Sahu, life science by Kapil Sahu classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे पॉलीफेनिज्म। पॉलीफेनिज्म दो शब्द से बना है, पॉलीधन फेनिज्म। पॉली मतलब होता है बहु या बहुगुणित, फेनिज्म मतलब एक तरह का जो फिनोटाइपिक जो चेंजेस है उसको शो करता है। तो फिनोटाइपिक चेंजेस एक तरह का होता है आउटर मार्फोलॉजी में विभिन्न कारणों से जो है विभिन्न वेरिए वेरिएशन फैक्टर की वजह से जो है चेंजेस होता है। तो अगर पॉलीफेनिक ट्रेट क्या होता है वो अगर देखें तो multiple discrete phenotypic arise from a singular genotype. तो जो है मल्टीपल जो फिनोटाइपिक ट्रेट जो उत्पन्न होगा वो सिंगल जीनोटाइप से ही, यानी कि एक ही जीनोटाइप होगा, यानी कि इंटरनल जो जीनोटाइप होगा वो तो सेम होगा, बट विभिन्न इन्वायरमेंटल कंडीशन की वजह से उसके फिनोटाइपिक यानी कि आउटर मार्फोलॉजी में चेंजेस आ जाते हैं। तो मार्फोलॉजी में चेंजेस विभिन्न इन्वायरमेंटल केसेस की वजह से हो जाते हैं। अब ये इन्वायरमेंटल केसेस क्या-क्या हो सकते हैं, तो अगर देखें एनिमल्स में जो फिनोटाइपिक चेंजेस या फिर कहना चाहिए कि पॉलीफेनिज्म का कारण जो है न्यूट्रिशन भी हो सकता है, इन्वायरमेंटल फैक्टर भी कुछ हो सकता है, जैसे टेम्परेचर भी हो सकता है, दिन की लंबाई, लाइट की अवधि ये भी हो सकता है, कुछ जेनेटिक फैक्टर भी हो सकते हैं। तो इन सब कारणों से जो है पॉलीफेनिज्म शो करता है, यानी कि एनिमल्स जो है एक जैसे एनिमल जो है आकारिकी में यानी कि आकारिकी में चेंज हो जाते हैं, आउटर मार्फोलॉजी उनका चेंज हो जाता है। इन्वायरमेंटल सिग्नल्स या इन्वायरमेंटल क्यूज कौन कौन से हैं जिसकी वजह से जो है पॉलीफेनिज्म उत्पन्न होता है। तो सीजनल पॉलीफेनिज्म होता है। सीजनल पॉलीफेनिज्म के अंतर्गत अगर देखें तो टेम्परेचर, टेम्परेचर अगर कम या ज़्यादा हुआ तो भी आउटर मार्फोलॉजी में कुछ चेंजेस एनिमल्स के में जो है चेंजेस देखने को मिलेंगे। मॉइस्चराइजर यानी कि जो नमी की मात्रा है वो भी कम या ज़्यादा लगातार बहुत समय तक रहता है, तो उस हिसाब से भी एनिमल अपने आप को अडाप्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से पॉलीफेनिज्म यानी कि एक ही जीनोटाइप वाले एनिमल जो है अलग-अलग तरह से दिखने लगते हैं, तो ऐसा सिम्टम्स जनरेट होते हैं। डे लेंथ अगर देखें तो ये भी काफ़ी हद तक, तो डे लेंथ अगर देखें तो डे लेंथ के अंतर्गत भी डे लेंथ के अंतर्गत तो दिन की लंबाई अगर बहुत ज़्यादा है, यानी कि दिन जब बड़ा होता है अप्रैल के महीने में, मई जून के महीने में जब दिन बड़ा होता है तो उसका भी इम्पैक्ट जो है जीवों पर पड़ता है। माथ और बटरफ्लाई इत्यादि पर भी इम्पैक्ट देखने को मिलता है। न्यूट्रिशनल जो फैक्टर है वो भी काफ़ी हद तक जो है डिपेंड करते हैं, पॉलीफेनिज्म को जनरेट करते हैं। अगर न्यूट्रिशन कम या ज़्यादा मात्रा में मिले, प्रचुर मात्रा में मिले या कम मात्रा में मिले, न्यूट्रिशन की कमी हो, डाइट की कमी हो, उपयुक्त पोषक आहार की कमी हो, तो भी मार्फोलॉजी में यानी कि जो पॉलीफेनिज्म है वो जनरेट होता है। अगर फेरोमोनल कुछ चेंजेस की वजह से भी पॉलीफेनिज्म होता है, जैसे कुछ फेरोमोन्स स्पेसिफिक केमिकल सब्सटेंस होते हैं, इन केमिकल सब्सटेंस के सिक्रीशन और प्रभाव की वजह से, इन केमिकल्स के प्रभाव की वजह से भी आउटर मार्फोलॉजी में चेंज होते हैं और एक ही स्पीसीज के एनिमल जो है पॉलीफेनिज्म शो करते हैं, यानी कि आकारिकी में चेंज दिखने लगते हैं। कुछ कायरोनोमल फैक्टर भी होते हैं जिसकी वजह से जो है एनिमल्स जो है अपने से डिफरेंट लगने लगते हैं, अपने स्पीसीज से डिफरेंट लगने लगते हैं। कुछ सीजनल पॉलीमॉर्फिज्म भी होते हैं जो इसे सीजन में जो है स्पेशलिटीज शो करते हैं, अलग-अलग सीजन में जो है अलग-अलग टाइप के स्पीसीज के समान रिएक्ट करते हैं। जैसे कैबेज वाइट जो पोंटिया जो नामक जो एनिमल है वो कैबेज वाइट में पाया जाता है और सल्फर बटरफ्लाई जो कोयलास के नाम से है, तो ये दोनों एनिमल जो है पॉलीमार्फिज्म के फलस्वरूप ही बने हैं, यानी कि इनका मार्फोलॉजी चेंज हुआ है सीजनल वेरिएशन की वजह से। अगर सीजनल पॉलीमार्फिज्म को अगर पॉलीफेनिज्म को अगर देखें तो सीजनल पॉलीफेनिज्म के जो एग्जाम्पल के फलस्वरूप जो फिगर में दिखाया जा रहा है, आप लोग देख पा रहे हो कि अलग-अलग स्पीसीज का निर्माण एक ही, एक ही बटरफ्लाई से अलग-अलग स्पीसीज का निर्माण वेरिएशन के फलस्वरूप, पॉलीफेनिक वेरिएशन के फलस्वरूप जो है उत्पन्न हो गए हैं। विभिन्न मौसम, मौसम भी और सीजन भी इम्पोर्टेंट फैक्टर के रूप में कार्य करते हैं पॉलीफेनिज्म के लिए। इस डायग्राम के माध्यम से भी पॉलीफेनिक वेरिएशन को शो किया जा रहा है। आप लोग देख पा रहे हो कि बटरफ्लाई का एक ही स्पीसीज था, लेकिन वो इन्वायरमेंटल केसेस की वजह से चेंजेस होते होते अपने मार्फोलॉजी में कितना चेंज कर चुके हैं। तो ये पॉलीफोनिज्म पॉलीफेनिज्म शो कर रहे हैं। इसके अलावा सोशल वेरिएशन भी होता है जिसकी वजह से भी एनिमल पॉलीफेनिज्म शो करते हैं। जैसे कुछ एनिमल जो है सोसाइटी में ही रहना पसंद करते हैं, कुछ एनिमल जो है सोसाइटी से बाहर हो जाते हैं। तो इन सब का भी मार्फोलॉजी में प्रभाव पड़ता है और एनिमल जो है ज़्यादा लंबे टाइम तक अगर इस तरह का चेंजेस अगर सोसाइटी से अलग रहने लगे या फिर सोशल एक्टिविटी ज़्यादा लंबे समय तक अगर स्ट्रांग रूप से चलता रहे तो उस हिसाब से जो है चेंजेस बॉडी में देखने को मिलता है, मार्फोलॉजी में चेंजेस देखने को मिलता है, जिसको सोशल वेरिएशन ऑफ पॉलीफेनिज्म कहा जाता है। अगर सोशल वेरिएशन अगर देखें तो हनी बी में स्पष्ट रूप से सोशल वेरिएशन देखा जा सकता है, वास्प में भी देखा जा सकता है और कुछ सोशल इंसेक्ट जैसे टर्माइट्स इत्यादि में भी देखा जा सकता है, आंट्स में भी देखा जा सकता है। इन सब में वर्कर अलग होते हैं जो अगर हनी बी में अगर देखें तो वर्कर बीस जो है विभिन्न कार्यों को करने के लिए अडॉप्टेड होते हैं, सूचना देने के लिए अलग बीज होते हैं, नेक्टर कलेक्ट करने के लिए जो है अलग बीज होते हैं। इसके अलावा स्टोर कीपर यानी कि उस शहद को जो है छत्ते तक पहुँचाने के लिए अलग बी होते हैं, छत्ते की साफ़ सफाई करने के लिए अलग बीज होते हैं, अंडे अंडे और रानी की देखभाल के लिए जो है अलग अलग बीज होते हैं। तो इस प्रकार देखेंगे तो कि पॉलीफेनिज्म यानी कि विभिन्न कार्यों के लिए एनिमल जो है अडॉप्टेड होते हैं। इसके अनुसार जो है एक ही कॉलोनी में रहने वाला एनिमल जो है अलग अलग साइज शेप में या फिर आकारिकी में या फिर कहना चाहिए कि पॉलीफेनिज्म शो करते हैं। तो ये सब एनिमल जो है पॉलीफेनिज्म शो करते हैं, जैसे हनी बी। तो उपरोक्त अध्ययन से हमें यहाँ पता चलता है कि पॉलीफेनिज्म एक ऐसा टर्म है, ऐसा फिनोमिना है जिसमें जो एनिमल है एक ही ग्रुप में रहने वाला एनिमल अपने ही स्पीसीज के एनिमल से डिफरेंट दिखने लगते हैं आकार में। इस तरह से अगर देखें तो कालांतर में अलग स्पीसीज का फॉर्मेशन हो सकता है या होता है। Thank you.